राहुल गांधी।
राहुल गांधी। राहुल गांधी को क्यों चाह रही हैं आप?
बस वही देश के लिए सब कुछ अच्छा करता था। मोदी ने किया क्या है आज तक? कुछ भी नहीं।
नरेंद्र मोदी ने कुछ नहीं किया?
जी नहीं।
मोदी जी ने बहुत सारा काम किया है, बहुत सारा अच्छा काम किया है। मतलब जब आए तो हमें बहुत होप्स थे उनसे।
हम्म, किसको मैम?
राहुल गांधी।
राहुल गांधी। राहुल गांधी क्यों?
क्योंकि वो ही अच्छा कर सकते।
2014 से लेके अभी तक का मोदी जी का काम है, वो बहुत अच्छी तरह से उन्होंने काम किया है। जैसे कि आर्टिकल 370 को हटाया है, फिर ये राम मंदिर का जो अभी निर्माण होने जा रहा है ना, ये सब बातें उन्होंने बहुत अच्छी की है। और मेरे ख्याल से कुछ अलग तरीके से वो अपने देश के लोगों के अंदर एक भावना जनरेट कर रहे हैं, मतलब एक भावना अच्छी निर्माण कर रहे हैं। और एक जो भारत के प्रति जो होता है ना, अभी उन्होंने इंडिया का नाम भी इंडिया नहीं भारत किया है, तो ये जो सोच है ना, वो नरेंद्र मोदी आने के बाद लोगों की सोच बहुत बदली है।
2024 लोकसभा चुनाव को लेकर जनता जनार्दन क्या सोच रही है? क्या नरेंद्र मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री बनेंगे या कोई बदलाव होने जा रहा है? क्या नाम है आपका?
मेरा नाम धनाजी पवार है।
कहाँ के रहने वाले भाई साहब?
मैं महाराष्ट्र कोल्हापुर से हूँ।
महाराष्ट्र के रहने वाले हैं।
हाँ, महाराष्ट्र।
2024 में चुनाव है, आप जैसे यूथ 2024 में किसको प्रधानमंत्री चुन रहे हैं?
आ, मुझे तो लगता है कि ये शासन 10 साल से अब काम कर रही है तो आ, अच्छा काम कर रही है, तो अगली टाइम भी मोदी जी को वोट देना मेरा तो मन आ, कर रहा है, क्योंकि विपक्ष में ऐसा कोई आदमी नहीं है जिसके ऊपर, जिसके नाम पर, जिसके चेहरे पर मैं वोट दूं।
जी। हम्म। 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 अच्छा। हम्म।
तो अभी मेरे सामने एक ही चेहरा दिखता है, वो नरेंद्र मोदी दिखता है।
नरेंद्र मोदी।
हाँ।
नरेंद्र मोदी क्यों? ऐसा मोदी जी ने इन साढ़े नौ सालों में क्या कर दिया कि आप लोग नरेंद्र मोदी को चुनना फिर से चाह रहे हैं?
आ, नरेंद्र मोदी ने ऐसा क्या किया, आ, इसका मतलब हर आ, पूरे विश्व में जब हम घूमते हैं तो हमारा एक सीना उभर कर आता है।
अच्छा। अच्छा।
इसके पहले हम एक गुलामी की लक्षण हमारी थी।
हम्म।
एक भारत ऐसा पिछड़ा देश है और वो कुछ नहीं कर सकता, वो गरीब देश है, वो जो फील होता था, इस दस साल में एक प्राउड फील होता है कि मैं इंडिया का हूँ, मैं भारत का हूँ।
हम्म हम्म।
महंगाई का तो मुद्दा है, लेकिन क्या है, जैसे समय बीतता जाएगा तो महंगाई बढ़ती जाएगी, क्योंकि सैलरी भी बढ़ रही है।
अच्छा। जी। अच्छा।
आज मैं जहाँ जॉब करता हूँ, पाँच साल में मेरी जो सैलरी आधे थी, अब डबल हो गई है। तो महंगाई बढ़ती जाएगी और सैलरी भी बढ़ती जाएगी। हाँ, महंगाई थोड़ी सी कहाँ कहाँ पर दिखती है, लेकिन मुझे लगता है थोड़ा सा और टाइम दे जाए तो अच्छा होगा।
लेकिन राहुल गांधी को क्या आप लोग विकल्प के तौर पर देख रहे हैं 2024 में एज ए प्राइम मिनिस्टर?
नहीं, राहुल गांधी जी ने थोड़ा सा उन्होंने आप पीछे रहकर दूसरा कोई चेहरा देना चाहिए अभी, क्योंकि हर बार राहुल गांधी के नाम पर तो वोट नहीं मिल सकते, क्योंकि पिछले समय तो देखा है।
हम्म।
और दूसरा कोई कांग्रेस का हो ऐसा लीडर, जैसे आप खड़गे जी को आगे किया, लेकिन कारोबार तो यही संभाल रहे, लेकिन एक विपक्ष में ऐसा नेता हो तो हम उनको भी वोट देने के लिए तैयार है। लेकिन।
आपका शुभ नाम जानना चाहेंगे हम।
सुशांत विश्वास, पश्चिम बंगाल के।
कहाँ के रहने वाले हैं आप? बंगाल वाले ज्यादा आज मिल रहे हैं हमसे। क्या दीदी काम कर रही है?
दीदी तो एकदम बेकार है।
हाँ।
दीदी वहाँ पे जो गुंडा राज चल रहा है अभी, तो हम तो मोदी जी को ही देखना चाहते हैं।
हम्म। मोदी जी को?
हम्म।
मोदी जी ने ऐसा क्या किया कि आप लोग मोदी जी के दीवाने हो गए?
मोदी जी तीन सौ सत्तर हटवाए और श्री राम जन्मभूमि जो हमारे जो पूर्वज ने सपना देखे थे वो आज साकार होने को वाला है 2024 को।
हम्म। जी।
तो इससे बड़ा तो शुभ जो अवसर नहीं मिलेगा हम लोगों के लिए।
अच्छा, बेसिक बात करें, शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार मिल रहा है?
सब चीज़ में ही आगे है।
हम्म।
अभी जो पहले से बहुत ज़्यादा शिक्षा क्षेत्र में और सभी चीज़ में आगे है भारत।
हम्म।
अभी ग्लोबल जो दूसरे दुनिया के ये सभी में आगे है, अव्वल है।
हाँ, लेकिन राहुल गांधी कह रहे हैं कि मोदी ने देश बेच दिया, तानाशाही है, लोकतंत्र खतरे में है, संविधान की हत्या हो रही है।
राहुल गांधी तो बोल सकते हैं, वो तो एक अबोध शिशु है, अबोध शिशु है वो, उसको मालूम नहीं, कुछ मालूम नहीं है।
हम्म। हाँ? अरे भाई साहब।
2014 से लेके अभी तक का मोदी जी का काम है वो बहुत अच्छी तरह से उन्होंने काम किया है। जैसे कि आर्टिकल 370 को हटाया है, फिर ये राम मंदिर का जो अभी निर्माण होने जा रहा है ना, ये सब बातें उन्होंने बहुत अच्छी की है। और मेरे ख्याल से कुछ अलग तरीके से वो अपने देश के लोगों के अंदर एक भावना जनरेट कर रहे हैं, मतलब एक भावना अच्छी निर्माण कर रहे हैं। और एक जो भारत के प्रति जो होता है ना, अभी उन्होंने इंडिया का नाम भी इंडिया नहीं भारत किया है, तो ये जो सोच है ना वो नरेंद्र मोदी आने के बाद लोगों की सोच बहुत बदली है।
मोदी जी ने बहुत सारा काम किया है, बहुत सारा अच्छा काम किया है। मतलब जब आए तो हमें बहुत होप्स थे उनसे, और उन्होंने नौ साल किया है, क्या मतलब नौ साल दस साल वो किया भी, लेकिन उस जो जो किया है उसी से और दस साल नहीं निकलेंगे ना, और ज़्यादा काम करना पड़ेगा। काम मतलब वही थ्री सेवेंटी फाइव हटाया, मतलब कश्मीर का वो जो प्रॉब्लम सॉल्व किया, और जो मतलब स्टैग्नेशन आ गया था तो उसको चला है ना, देश चल पड़ा, वो ग्लोबलाइजेशन किया, ग्लोबल में हमारे वर्ल्ड इंडिया का नाम किया।
हम्म।
मोदी जी ने बहुत अच्छा काम किया, उसमें कुछ मतलब हमें दिक्कत नहीं है।
हम्म, किसको मैम?
राहुल गांधी।
राहुल गांधी। राहुल गांधी क्यों?
क्योंकि वो ही अच्छा कर सकते हैं और वही करते आए।
आप क्यों चाह रही मैम?
राहुल गांधी।
राहुल गांधी।
जी।
राहुल गांधी को क्यों चाह रही हैं आप?
बस वही देश के लिए सब कुछ अच्छा करता था। मोदी ने किया क्या है आज तक? कुछ भी नहीं किया।
नरेंद्र मोदी ने कुछ नहीं किया।
जी नहीं।